जय हिंद साथियों। तो अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप SSC MTS की तैयारी कर रहे हैं या फिर एसएससी CHSL की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, तो अगर आपका एसएससी जीडी का एग्ज़ाम हो चुका है या फिर आगे होने वाला है तो एग्ज़ाम देने के बाद आप SSC MTS में लग जाइए, क्योंकि फ्रेंड्स SSC MTS में इस बार दो वैकेंसी देखने को मिलेगी और CHSL में भी दो वैकेंसी आएगी। तो फ्रेंड्स अगर आप एसएससी के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो 2023 में आप अपना सिलेक्शन श्योर कर लीजिए, क्योंकि 2023 में एसएससी की सभी भर्ती मिशन मोड के तहत कंप्लीट कराई जा रही है और दो वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है। तो ये आपके पास बेहतर मौका होगा, बेहतर अपॉर्चुनिटी होगा कि आप अपना इसमें सिलेक्शन ले लें। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं, अभी न्यू वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी SSC MTS and CHSL की। यहाँ पर हम बात कर लेंगे कि SSC MTS की न्यू वैकेंसी कब तक आ रही है एंड उसका एज लिमिट क्या होगा, एंड हम बात करने वाले हैं इसके सिलेबस का, क्योंकि अगर आप एसएससी जीडी का एग्जाम देकर आ रहे हैं तो उसी तैयारी में आपका इसमें भी सिलेक्शन हो जाएगा। वही सिलेबस इसमें भी है। टेंथ लेवल की वैकेंसी वो भी थी, ये भी टेंथ लेवल की ही वैकेंसी है। तो वो मेहनत आपकी बेकार ना जाए, इसलिए आप इस पर जुट जाइए और इसके सारी इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो में देंगे। तो आप लोग वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। एंड CHSL की न्यू वैकेंसी आ रही है और अभी जो वैकेंसी आई है इसका एग्जाम थोड़ा सा डिले कर दिया गया है, अब मार्च में होगा। पहले फरवरी तक शेड्यूल दिया गया था, अभी न्यू कैलेंडर जारी किया गया है, इसमें बताया गया है कि आपके एग्जाम मार्च में होंगे। तो उसका एडमिट कार्ड कब तक आएगा एंड उसके न्यू वैकेंसी कब तक आएगी उसके बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। उससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा। सभी इंपॉर्टेंट एंड लेटेस्ट अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं SSC MTS की वैकेंसी के बारे में। देखिए फ्रेंड्स इस बार SSC MTS की वैकेंसी जो आएगी यहाँ पर चार हज़ार छः सौ बयासी पोस्ट होंगे, ये एमटीएस की होगी। अगर इसमें हवलदार के पोस्ट ऐड किए जाते हैं तो ये वैकेंसी और होगी। अभी इतनी वैकेंसी आएगी, उसके बाद जून में फिर से न्यू वैकेंसी आएगी। तो यहाँ पर दोनों को मिलाकर इस बार लगभग टोटल पंद्रह हज़ार वैकेंसी होगी SSC MTS में। तो ये आपके पास बेहतर मौका है। यहाँ पर हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, तो सिंपल सा टेंथ पास है, आप आवेदन कर सकते हैं। साइंस स्ट्रीम कुछ भी नहीं, कोई भी परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं है, सिंपल सा टेंथ पास है, आवेदन कर सकते हैं, आप अपना एग्जाम दे सकते हैं। और यहाँ पर हम एज लिमिट की बात करें तो अठारह से पच्चीस ईयर के बीच आपकी एज होनी चाहिए। और यहाँ पर देखिए एज जो काउंट होगा वो हो सकता है कि एक सात दो हज़ार बाईस से काउंट किया जाए, किंतु मैक्सिमम चांसेस है कि एक एक दो हज़ार तेईस से काउंट किया जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स पिछली बार जो काउंट किया गया था वो एक एक दो हज़ार बाईस से काउंट किया गया था, तो इसलिए हो सकता है कि एक सात दो हज़ार बाईस से काउंट कर ले, किंतु ऐसा बहुत ही कम चांसेस है। बाकी सत्रह तक आपके नोटिफिकेशन आ जाएंगे, सत्रह जनवरी से ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। यहाँ पर इसके पेमेंट लेवल की बात करें तो लेवल फर्स्ट का पेमेंट दिया जाता है, क्योंकि आपको पता होगा कि एमटीएस की वैकेंसी है। तो ओवरऑल यहाँ पर जो पेमेंट बन जाता है वो बीस हज़ार प्लस ही बनेगा, बीस से पच्चीस हज़ार के बीच स्टार्टिंग सैलरी आपकी बन जाएगी। उसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में।
तो देखिए इसमें सबसे पहले रिटन एग्जाम होगा, टायर फर्स्ट होता है, टायर सेकंड होता है, किंतु इस बार चेंजेस देखने को मिलेंगे। हो सकता है कि केवल एक ही एग्जाम कंडक्ट कराया जाए, क्योंकि मिशन मोड में कहा गया था कि एमटीएस में केवल एक ही एग्जाम होंगे। तो अगर एक एग्जाम हो जाता है तो आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका होगा कि एक ही एग्जाम से आप अपना सिलेक्शन ले लें, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें फिजिकल हाइट मेडिकल कुछ भी नहीं है, आपकी हाइट कितनी भी हो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो इसलिए इसमें tier first and tier second होते थे। टायर सेकंड में यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव होता था, बहुत ही नॉर्मल होता था, किंतु इस बार हो सकता है कि वो भी हटा दिया जाए। उसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। तो आवेदन जो स्टार्ट हो जाएंगे सत्रह जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगे, सत्रह फरवरी लास्ट डेट है। और यहाँ पर देखें फ्रेंड्स इसका एग्जाम डेट भी आ चुका है, अप्रैल में आपके एग्जाम होंगे। बाकी यहाँ पर न्यू वैकेंसी जो आ जाएगी अप्रैल में एग्जाम होंगे, उसके बाद न्यू वैकेंसी एमटीएस 2023 के जून को आ जाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं केवल एक महीने के बाद ही आपको न्यू वैकेंसी भी देखने को मिल जाएगी। तो उसी तैयारी में आप इस वैकेंसी में भी एलिजिबल हो जाएंगे, तो आप इसमें सिलेक्शन ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपके पास बेहतर मौका है। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सिलेबस के बारे में। तो देखिए सिलेबस इसमें सेम आता है, अगर आपने एसएससी जीडी का पढ़ा है तो आप इसे आसानी से क्लियर कर जाएंगे। यहाँ पर देखिए इसमें केवल एक चीज़ एक्स्ट्रा है, इसमें केवल English सभी के लिए कंपलसरी होता है, क्योंकि एसएससी जीडी में बहुत सारे कैंडिडेट Hindi लेते हैं, तो इसमें English सभी के लिए कंपलसरी होता है, किंतु नॉर्मल English होता है। जिस तरीके से Hindi जो नॉर्मल बोलचाल से आते हैं एसएससी जीडी में, उसी तरीके से इसमें English भी नॉर्मल ही आता है। तो यहाँ पर English को लेकर आप ज़्यादा परेशान ना होइए। अगर आप English में बहुत ही कम कर पाते हैं, फिर भी अगर आप इन तीनों में अच्छा कर जाते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बाकी यहाँ पर जो एसएससी CHSL वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए तो बेहतर मौका है, क्योंकि यहाँ पर देखिए जो CHSL की तैयारी करते हैं वो ऑलरेडी English पढ़ते हैं। CHSL का भी सेम पैटर्न है, यही पैटर्न CHSL का भी है, किंतु उसमें थोड़ा सा अप लेवल होता है एमटीएस के अकॉर्डिंग, किंतु पैटर्न यही है। जीएस उसमें भी आता है, रीजनिंग, मैथ एंड English, तो ये चारों सिलेबस उसमें भी आते हैं। और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं CHSL की। यहाँ पर देखिए CHSL का अभी जो ऑनलाइन आवेदन समाप्त हुआ है, तो इसके एग्जाम जो होंगे वो मार्च में होंगे। और इसकी तैयारी के लिए बेस्ट बुक के बारे में बात करें तो चक्षु पब्लिकेशन की मिल जाती है। इस बुक को आप ऑनलाइन बाई कर सकते हैं। CHSL की भी दो वैकेंसी आएगी, तो इस बुक को आप बाई कर लीजिए, दोनों वैकेंसी के लिए ये सफिशियंट होगा। तो इसके जरिए आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं, उसे कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पर देखें फ्रेंड्स, इस बुक में जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए हैं सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का कलेक्शन मिल जाएगा, क्योंकि इसे एसएससी द्वारा जारी किए गए लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न के बेस पर तैयार किया गया है। जो भी न्यू एग्जाम पैटर्न जारी किया गया है, न्यू सिलेबस जारी किया गया है, तो उसके अकॉर्डिंग इसे तैयार किया गया है। तो इसमें आपको कंप्लीट सिलेबस देखने को मिल जाता है, कंप्लीट तैयारी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो बाय करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर हम एडमिट कार्ड की बात करें तो 15 फरवरी तक आपका एडमिट कार्ड देखने को मिल जाएगा इस वैकेंसी का। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मार्च में आपके एग्जाम होंगे, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं 9 मई को फिर से CHSL की न्यू वैकेंसी आ जाएगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस बार दोनों वैकेंसी में आपको मल्टीपल चांस मिल रहे हैं, तो आप यहाँ से अपना सिलेक्शन शो कर लीजिएगा, क्योंकि अब हो सकता है कि बहुत ही कम वैकेंसी देखने को मिले।
अगले साल हो सकता है कि वैकेंसी ना आए, तो इस साल की सभी भर्ती को कंप्लीट करा लिया जा रहा है, तो हो सकता है कि 2024 में वैकेंसी देखने को ना मिले। तो आपके पास बेहतर मौका है, आप इस साल अपना सिलेक्शन ले लीजिएगा अगर आप खासकर एसएससी की तैयारी कर रहे हैं। चलिए फ्रेंड्स, बाकी जो भी अपडेट आएगा मैं आपको इन्फॉर्म करता रहूँगा। कोई डाउट आए आप कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।